दोस्तों, 100 साल का जो उम्र होता है वह एक बड़ा उम्र है। इस उम्र के पड़ाव पर आते आते लोग देखना, देख नहीं पाते, सही से चल नहीं पाते, सही से बात तक नहीं कर पाते हैं। पर आपको बता दें, एक मामला बता दें जिसमें एक 100 साल की महिला पर रंगदारी लेने का आरोप लगा है। साथ ही साथ पुलिस ने उन पर एफआईआर भी किया है। आपको पूरी खबर से रूबरू कराएंगे किन वजहों से इस बुजुर्ग महिला पर, जिसकी उम्र 100 साल है, जो सही से चल नहीं सकती है, देख नहीं सकती है, बोल नहीं सकती है, उस पर रंगदारी का आरोप लगता है। साथ ही साथ उस पर एफआईआर भी हो जाता है, पुलिस उस पर एफआईआर कर देती है। आपको पूरी खबर बताते हैं। दरअसल यह मामला जो है उत्तर प्रदेश का है और उत्तर प्रदेश में इस महिला पर रंगदारी लेने का आरोप लगा है। पूरी खबर बताते हैं आपको कि kanpur में 100 साल की महिला पर रंगदारी का केस, न देख सकती है, न चल सकती है और न बोल सकती है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के kanpur police ने एक महिला के खिलाफ रंगदारी का मामला दर्ज करने के चलते चर्चा में है। वजह यह है कि महिला की उम्र 100 साल है और आपको बता दें कि इस महिला का जो नाम है वह चंद्रकली तिवारी है। आपको बता दें कि वह kanpur के मिर्जापुर इलाके की रहने वाली है। यह इलाका कल्याणपुर थाने के अंतर्गत आता है। चंद्रकली के परिवार का माधुरी तिवारी नाम की महिला और उनके पति बिंदु प्रकाश तिवारी से एक मकान को लेकर विवाद चल रहा है। इसी को लेकर चंद्रकली और उनके परिवार के सदस्यों के खिलाफ 10 लाख रुपए की रंगदारी मांगने के आरोप में केस दर्ज कर लिया गया है। माधुरी तिवारी ने पुलिस को जो शिकायत की थी उसके आधार पर एफआईआर दर्ज की गई है। साथ ही साथ माधुरी ति-, तिवारी ने 2003 में kanpur के मिर्जापुर इलाके में करीब 200 वर्ग स्क्वायर के एक प्लॉट की रजिस्ट्री कराई थी, लेकिन चंद्रकली तिवारी की एक फर्जी बिक्री पत्र के जरिए प्लॉट पर कब्जा करने की कोशिश की, जबकि तहसील की रिपोर्ट के हिसाब से प्लॉट जो है माधुरी तिवारी का है। उसके बाद जो है माधुरी तिवारी जो है वह आरोप लगाती हैं कि 6 मई को चंद्रकली की बेटी और उनके परिवार के लोगों ने प्लॉट का गेट तोड़ दिया और वहां हो रहा निर्माण कार्य रुकवा दिया। माधुरी के मुताबिक उन्हें जान से मारने की धमकी दी गई और 10 लाख रुपए की मांग की गई। कहा गया है कि रुपए नहीं दोगे तो प्लॉट पर मकान नहीं बनवा पाओगे। एफआईआर में माधुरी का यह आरोप है कि 100 साल की चंद्रकली, उनकी बेटी ममता दुबे और बाकी लोग मिर्जापुर के पुराने बंदिशें हैं और इलाके में वसूली गैंग चलाते हैं। बिना 5 से 10 लाख रुपए लिए इलाके में कोई मकान नहीं बनने देते हैं। तो यह बड़ी खबर है कि किस तरह यह 100 साल की महिला और उनकी बेटी जो है वह मिलकर एक गैंग चलाती हैं और उस गैंग के द्वारा उस इलाके में कोई भी मकान बनता है तो उसको बनने नहीं देती है और पाँच से दस लाख रंगदारी वसूला जाता है। तो यह बड़ा आरोप है। साथ ही साथ ममता का यह भी कहना है कि उनका परिवार जो है कल्याणपुर थाना गया तो इंस्पेक्टर ने उन्हें प्लॉट पर कोई काम करने से मना कर दिया। ऐसे में उन्हें kanpur के पुलिस कमिश्नर के पास जाना पड़ा। तो देख सकते हैं कि जो जिन्होंने यह आरोप लगाया है, ममता उनका नाम है, तो ममता कहती हैं कि यह सौ साल की बुजुर्ग महिला जो है अपने बेटी के साथ मिलकर अपने और सभी जो फैमिली मेंबर्स हैं उनके उनके साथ मिलकर जो है रंगदारी वसूलती है। साथ ही साथ उस इलाके में कोई भी प्लॉट बनने नहीं देती है। जो भी वहाँ प्लॉट खरीदता है, घर बनाने की कोशिश करता है, तो उसको ये लोग जो है रंगदारी मांगकर भगा देते हैं। तो आप किस तरह देख सकते हैं कि एक सौ साल की महिला पर एफआईआर हो जाना और वो भी रंगदारी का मामला दर्ज हो जाना, कहीं ना कहीं यह पोल खोलता है कि किस तरह उम्र का पड़ाव मायने नहीं रखता। रंगदारी लेने के लिए जिस तरह यह महिला इस उम्र में भी इस तरह का काम करती है, तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ये दुखद है। तो इस विषय में आपके क्या विचार हैं, आप इस विषय में क्या सोचते हैं, आप हमारे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। देखते रहे The Bihar Top। धन्यवाद।